असली झारखंडी की क्या पहचान उन्नीस सौ बत्तीस का हो जिसके पास खतियान।
चुनाव में जब जाते हैं कई सारे समीकरण होते हैं। rajmahal seat के पूरे इतिहास को देखें तो यहाँ पे जो अल्पसंख्यक वोटर हैं वो निर्णायक भूमिका निभाते हैं और पिछली जो दो जीत है आपकी बहुत नज़दीकी अंतर रहा है। आप कितनी बड़ी चुनौती मानते हैं उसको, और तब जब आप डेमोग्राफी बदलाव की बात कर रहे हैं
मैं बड़े जिम्मेवारी पूर्वक इस बात को कहता हूं कि rajmahal विधानसभा क्षेत्र के उधवा प्रखंड में आठ हज़ार मतदाता बढ़ते हैं एक प्रखंड में, और दो हज़ार उन्नीस से चौबीस के बीच में वहाँ बाईस हज़ार से अधिक मतदाता बढ़ते हैं। तो यह जो अप्रत्याशित वृद्धि है, ये प्रत्याशित वृद्धि आया कहाँ से? कौन सा ऐसा स्कीम लाए कि खटाखट स्कीम के साथ जो है अचानक मतदाताओं की संख्या बढ़ गई?
कि संताल में सीता सोरेन और लोबिन हेम्ब्रम और उधर कोल्हान में चंपाई सोरेन और उससे पहले गीता कोड़ा, कि जो भारतीय जनता पार्टी देश की विश्व की सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी होने का दावा करती है, जो jharkhand में बताती है कि हम मजबूत स्थिति में हैं, क्या वो आयातित नेताओं के सहारे jharkhand मुक्ति मोर्चा को हराएगी? ये सवाल बहुत उठ
नहीं, सवाल हमारा आयातित नेता के नाते नहीं।
आने वाले बीस वर्षों में पाकुड़ और जो साहेबगंज जिला है वो अल्पसंख्यक बहुल जिला बन जाएगा, और जिस तरह का दावा आप लोग भी कर रहे हैं कि पिछले चार साल में आबादी बढ़ी है, अभी भी आप देखेंगे कि संताल में दो हज़ार उन्नीस में प्रदर्शन अच्छा नहीं रहा। इन दो जिलों की ही छः विधानसभा सीटों में से पाँच इंडिया के खाते में है। इस चुनाव में आप कितनी बड़ी चुनौती के तौर पर देखते हैं और कितनी बड़ी जिम्मेदारी आपकी हो जाती है कि ज़्यादा से ज़्यादा सीटें भारतीय जनता पार्टी के खाते में डाली जाए संताल से?
मदरसों की संख्या बढ़ते जा रही है, सरकारी ज़मीनों पर कब्जे होते जा रहे हैं, आप एक टास्क फोर्स बना करके जांच तो करवा लो।
नमस्कार, the fourth pillar देख रहे हैं आप। इस वक्त हम rajmahal में बैठे हैं। rajmahal जो मुगल सम्राट अकबर के शासनकाल में संयुक्त बंगाल की राजधानी रही। rajmahal जहां पर ऐतिहासिक महत्व की कई इमारतें हैं, जैसे सिंगी दलान है, मैना बीबी का मकबरा है, अकबरी मस्जिद है, मीरान का मकबरा है। rajmahal जिसे गंगा नदी खुद अपने पवित्र जल से सींचती है। rajmahal जो कभी चाइना क्ले के बर्तनों की फैक्ट्री के लिए बहुत विख्यात रहा। और इस वक्त हमारे साथ जो शख्स बैठे हैं उन्होंने इस विधानसभा सीट को दो बार बीजेपी के खाते में डाला, जहां पर कमल खिलाना टेढ़ी खीर साबित होता है। शख्स जो जिनकी पहचान अब केवल rajmahal विधानसभा क्षेत्र के विधायक मात्र की रही नहीं है, बल्कि प्रदेश बीजेपी में आ, उनकी थिंक टैंक के रूप में पहचान होती है। नेता जिनको राष्ट्रीय स्तर पर भी उनकी धमक कई बार सुनाई देती है। स्वागत कीजिए हमारे खास सेगमेंट नेतागण में rajmahal vidhansabha seat से दो बार के विधायक anant ojha जी का। सर, बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार।
आपका परिचय केवल अब rajmahal विधानसभा सीट के विधायक के तौर पर नहीं रहा, इस बार आपको बड़ी जिम्मेदारी चुनाव घोषणा पत्र समिति के संयोजक के रूप में भी दी गई है। इसके अलावा आप प्रदेश स्तर पर आपको बड़ी जिम्मेदारियां दी जाती हैं। दस साल का आपका इस विधानसभा सीट पर कार्यकाल रहा है, कैसे देखते हैं आप इस कार्यकाल को और ये जो यात्रा है वो शुरू कैसे हुई, राजनीतिक सफर आपका?
नहीं, देखिए, आप सब, आपका अभिनंदन कि आप इतने अच्छे विचार रखते हैं, लेकिन मैं तो भारतीय जनता पार्टी का एक कार्यकर्ता हूँ और कार्यकर्ता होने के नाते, वैचारिक आधार होने के नाते पार्टी हर स्तर पर जो भी जिम्मेवारी देती है उसको प्रयास रहता है कि उस कार्यकर्ता होने के नाते पूर्णता की जा सके। जहाँ तक विषय है कि 10 साल के कार्यकाल का या विधायी कार्यकाल का, तो इस विधायी कार्यकाल से पूर्व अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के माध्यम से एक संघ का, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के स्वयंसेवक होने के नाते हमारा जुड़ाव हुआ। छात्र जीवन में जब कॉलेज में गए तो जो उस समय के अग्रणी हमारी भूमिका निभाने वाले लोग थे, उन लोगों ने अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के माध्यम से मुझे जोड़ा और वहाँ से राष्ट्रीय विचार की जो भावना है वह राष्ट्रीय विचारों के साथ जुड़ना, लड़ो पढ़ाई करने को, पढ़ो समाज बदलने को। उस समय एकीकृत बिहार था, लालू जी की सरकार थी, राज्य की शिक्षा व्यवस्था चौपट हो चुकी थी और वहाँ से यह परिवर्तन का की दृष्टि मिली। वहाँ से काम करते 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 फिर 2000 में राजनीति के क्षेत्र में आना हुआ। संगठन के नाते युवा मोर्चा में मैंने युवाओं की लड़ाई लड़ी। आपको ध्यान में होगा कि राज्य बनने के बाद नौजवानों का सड़क का पहला संघर्ष केवल और केवल एक मुद्दे को लेकर के रोजगार की लड़ाई हमने लड़ी थी और विधानसभा का हम लोगों ने घेराव किया था। मधु कोड़ा जी उस समय मुख्यमंत्री हुआ करते थे और ये नारा लगा था, भीख नहीं अधिकार चाहिए, जीने के लिए रोजगार चाहिए। फिर युवा मोर्चा के नाते सड़क का संघर्ष हुआ, बाद में फिर पार्टी के नाते प्रदेश के महामंत्री रहे, प्रदेश के उपाध्यक्ष रहे। तो जो संगठन को जैसे लगा वैसे दायित्व देने का काम किया। बाद में इस क्षेत्र की जनता की सेवा करने का आशीर्वाद पार्टी ने दिया और विगत दस वर्षों से यहाँ का दस वर्षों से कुछ कम माह अभी विधायक के रूप में यहाँ के लोगों का सेवा करने का अवसर मिला है। उसको अपने ओर से प्रयास है कि कोई कमी ना रहे। जिस उद्देश्यों को लेकर के पार्टी ने भरोसा जो जताया है और यहाँ के जनगण का जो विश्वास है, उस विश्वास को पूरा करने में अपने ओर से कोई कोर कसर हमने नहीं छोड़ा है।
अनंत जी, आप तीसरी बार चुनाव में जाने वाले हैं, आप संभावित उम्मीदवार हैं भारतीय जनता पार्टी के इस सीट से। क्या चुनौतियाँ आप देखते हैं इस सीट पर और कैसी तैयारी है इस चुनाव के लिए आपकी?
नहीं, हमारे लिए तो चौबीस गुना सात की सेवा है। आप स्वतः स्वाभाविक रूप से लोगों से पूछ सकते हैं, पार्टी संगठन का काम और फिर इस rajmahal विधानसभा की क्षेत्र की जनता के प्रति वो दायित्व, जिस जनता ने मेरे जैसे एक किसान के बेटे को, एक गांव में रहने वाले बेटे को विश्वास करके और अपना महत्तम आशीर्वाद देने का काम किया है, तो उसकी हर सोच को, हर सपने को पूरा करने की दिशा में हमें प्रयत्नशील बनना है। ऐसी संकल्पना को लेकर के हम काम करते हैं। रही बात जहाँ तक मैं आपको थोड़ा 2014 से पूर्व का जो rajmahal vidhan sabha था, एक दृश्य आपके सामने रखता हूँ। आप किसी भी यहाँ स्थानीय लोगों से बात करेंगे तो ध्यान में आएगा कि जो सामान्य नागरिक जीवन की मूलभूत ज़रूरतें हैं, उन मूलभूत ज़रूरतों में भी हम निचले पायदान पर खड़े थे। हमें बिजली मिलती थी, 2014 से पहले का बिजली के बारे में आकलन करेंगे तो मात्र 12-13 मेगावाट यहाँ बिजली मिलती थी। साहेबगंज नगर के तो 6 मेगावाट 7 मेगावाट बिजली मिलती थी। और स्थिति इतनी भयावह थी कि एक बार थोड़ा सा आंधी आया, ट्रांसमिशन लाइन इतनी बदतर थी कि एक बार आंधी आया और वो 5 दिन 7 दिन तक ब्रेकडाउन रहता था। Rajmahal उधवा की तो बात ही न, न करें। एक ट्रांसफार्मर जलता था हमारे यहाँ, तो ट्रांसफार्मर जलने के लिए लोगों को देवघर या दुमका से लाना पड़ता था, वो भी 50,000 से लेकर के 1 लाख रुपया तक लोगों को हर्जाना, तो वो एक सरकारी टैक्स, गब्बर टैक्स के नाम पर पाँच सौ, सौ, एक सौ, दो सौ, पाँच सौ रुपया संग्रह होता था, तब वो ट्रांसफार्मर आता था। आज जब हम 2024 में खड़े होकर के बोल रहे हैं तो ये विश्वास के साथ बोलते हैं कि यहाँ हमने टी आर डब्ल्यू की स्थापना कराई, जो मौलिक ज़रूरतें थी। यहाँ हमने कई ग्रिड का स्थापना कराया, सब स्टेशन का स्थापना कराया और ट्रांसमिशन लाइन भी डबल सर्किट का ट्रांसमिशन लाइन, ताकि साहेबगंज जिला में बिजली आने के लिए जो भी मार्ग है, चाहे वो साहेबगंज से ललमटिया का हो, चाहे जो राष्ट्रीय ग्रिड है उसके साथ रूपनारायणपुर के साथ साहेबगंज को जोड़ने की बात हो, चाहे फरक्का से जो बिजली आती है हमारे यहाँ, तो ट्रांसमिशन लाइन को दुरुस्त किया। यहाँ जो लंबे जर्जर तार थे जो ट्रांसमिशन लाइन का, उसको व्यवस्थित किया। और आज हम कह सकते हैं कि सरकार की अगर मंशा सही रहे पूर्ववर्ती, और ये संभव इसलिए हुआ कि केंद्र में मोदी जी की सरकार थी और राज्य में भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में रघुवर दास जी की सरकार थी। डबल इंजन की सरकार में यह आधारभूत संरचना का काम बिजली के क्षेत्र में अकेला आज जिलेवासी को भी लाभ मिल रहा है, विधानसभा क्षेत्र को तो लाभ मिला ही, आज पूरे जिले के लोगों को लाभ मिल रहा है। और स्थिति ये हो गया था कि मैं कहीं पर पूछता था उधवा के लोगों से, जो सबसे सुदूरवर्ती क्षेत्र है हमारा, जिन लोगों को 10 दिन 8 दिन 10 दिन ब्लैकआउट रहता था, और पिछले शासनकाल में रघुवर जी के शासनकाल आते आते ये सब इंफ्रास्ट्रक्चर जब हमारा खड़ा हुआ तो मैं पूछा था कि बिजली क्या है, तो विभाग के अधिकारी बोलते थे कि सर 1 घंटा 2 घंटा हम लोग को लाइन काटना पड़ता है मजबूरी में कि कहीं तार गल करके न गिर जाए।
हम्म।
और वर्तमान समय में चीज़ें अभी भी है, लेकिन कहीं ना कहीं सरकार की अदूरदर्शिता के कारण आज भी लोगों को थोड़ी कठिनाई होती है, बिजली की कटौती होती है। नहीं तो साहेबगंज जिला इस रूप में ट्रांसमिशन लाइन खड़ा हो गया है कि यहाँ अब बिजली कटौती का कोई विषय ही नहीं है। हम 24 घंटा बिजली जिलेवासियों को दे सकते हैं। तो ये सुकून मिलता है खुद को कि जो प्रारंभिक ज़रूरत है, मतलब बिजली कहे कि हर नागरिक जीवन का प्रारंभिक ज़रूरत है, वो सुकून मिलता है।
आप जैसे आ, काम गिना रहे हैं अपने 10 साल के उपलब्धियां जो भी आप गिना रहे हैं, लेकिन चुनाव में जब जाते हैं कई सारे समीकरण होते हैं। Rajmahal seat के पूरे इतिहास को देखें तो यहाँ पे जो अल्पसंख्यक वोटर हैं वो निर्णायक भूमिका निभाते हैं और पिछली जो दो जीत है आपकी बहुत नज़दीकी अंतर रहा है।
आप कितनी बड़ी चुनौती मानते हैं उसको, और तब जब आप डेमोग्राफी बदलाव की बात कर रहे हैं इस सीट पर?
नहीं, इस सवाल पर हम आगे आते हैं। मैंने इसलिए कहा, जैसे यहाँ के लोगों का सपना था, वो सपना था कि बरसों बरसों तक लोग लड़ाई लड़ते थे साहेब मनिहारी गंगा पुल की मांग को लेकर के। आज वो सपना साकार होते दिख रहा है। आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी के मार्गदर्शन में आदरणीय नितिन गडकरी जी ने उस सपना को पूरा किया। यहाँ के लोगों का फोर लेन तो सोच भी नहीं सकते थे। मैं जब चुनाव में आया था तो चुनाव में आते समय हमने यहाँ कहा था लोगों को कि हम एनएच तो कहलाते हैं, लेकिन आठ फीट दस फीट सड़कें हमारे यहाँ मौजूद है और सड़कों में गड्ढा है कि गड्ढे में सड़क है, ये दिखता नहीं था। आज हम कह सकते हैं कि तीन हज़ार करोड़ से अधिक की लागत से फोर लेन की चमचमाती सड़कें जैसे मुंबई वालों को दिखने को मिलती है, कई महानगरों में दिखने को मिलती है, आज वैसे चमचमाती सड़कें हमारे यहाँ दिखाई दे रही है। उसी प्रकार से यहाँ बच्चों को पढ़ने के लिए डिग्री कॉलेज नहीं था, आज rajmahal में मॉडल डिग्री कॉलेज का स्थापित हो गया। बच्चों को पढ़ने के लिए पॉलिटेक्निक कॉलेज नहीं था, हमारे यहाँ के बच्चे दूर दराज चेन्नई और दिल्ली जाते थे। आज वहाँ पढ़ने के लिए बच्चों को न केवल डिग्री कॉलेज बना, ये मॉडल कॉलेज बना, बल्कि मॉडल कॉलेज में पॉलिटेक्निक कॉलेज में पढ़ाई भी हो गया। उसी प्रकार से यहाँ कॉमर्स की पढ़ाई प्रारंभ करना, उसी प्रकार से बच्चियों के लिए महिला कॉलेज स्थापित करना, ऐसे जो भी विकास किसान भाइयों के हित के लिए यहाँ पर आपने हमने कोल्ड स्टोरेज बनाया, यहाँ डेयरी का एक प्रोजेक्ट बनाया जो मेधा डेयरी के नाम से यहाँ न केवल शिलान्यास किया बल्कि आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने उसका शिलान्यास किया था, अब उसका लोकार्पण भी हो करके और वो गतिशील हो गया। तो ये सारी चीज़ें जब मैं बात करता हूँ तो उसमें विकास में हमने कोई पैमाना हिंदू मुस्लिम करके पैमाना नहीं बदला। हाँ, ये ज़रूर है कि देश हित का जब विषय आता है तो हम हमेशा कहते हैं इस बात को है कि जो भारत के मुसलमान है उसके प्रति हमारे मन में दूर दूर तक किसी भी हद तक हमारे अंदर नकारात्मकता नहीं है। हम तो लड़ाई लड़ रहे हैं जो अवैध रूप से घुसे हुए बांग्लादेशी घुसपैठी है, जिनके कारण से हमारी डेमोग्राफी बदली है, जिनके कारण से हमारा जल जंगल जमीन छीने जा रहे हैं, जिनके कारण से हमारे सांस्कृतिक हमला हो रहा है, जिनके कारण से हमारी आंतरिक सुरक्षा खतरे में पड़ रही है। और इसका पैमाना ये है कि आपने देखा होगा कि जब से इस क्षेत्र की जनता ने मुझे आशीर्वाद दिया, तब से मैं इस क्षेत्र की बदलती हुई डेमोग्राफी को लेकर के, इस क्षेत्र के अंदर जो बदलाव आ रहे हैं, आंतरिक सुरक्षा के जो खतरे पैदा हुए हैं, इसको लेकर के राज्य की सबसे बड़ी पंचायत में हमने उसको उठाने का काम किया। और जो सरकार थी, आप देखा, आपने देखा होगा कि किस प्रकार से वर्तमान JMM कांग्रेस गठबंधन की सरकार ने तुष्टिकरण की राजनीति के कारण लगातार इसको नकारते गई। इन लोगों की हद तो ये भी हो गई कि माननीय उच्च न्यायालय में जब ये मामला आया तो इन्होंने सीधे से खारिज कर दिया कि एक भी बांग्लादेशी नहीं है इस जिला में, जबकि मैंने ही विधानसभा में प्रश्न लाया था और इसी सरकार ने इसी सरकार ने स्वीकार किया कि नहीं, चार बांग्लादेशी वहाँ पकड़ाए हैं। ऐसे इसकी संख्या हजारों में है, लेकिन चूंकि वोट बैंक की राजनीति के कारण ये इतने अंधे हो चुके हैं कि इनको देश हित के बारे में, अवैध रूप से घुसे हुए बांग्लादेशी घुसपैठ के बारे में और भारत के नागरिक के बारे में अंतर इनको दिखाई नहीं देता है।
देखिए, जैसे आपने बांग्लादेशी घुसपैठ की बात की, तुष्टिकरण की बात की, आपके जो विरोधी हैं यही आरोप घुमाकर आप पर लगाते हैं कि आप बांग्लादेशी घुसपैठ को लेकर चूंकि जितनी बड़ी जनसंख्या बताई जाती है, आपकी तरफ से दावा किया जाता है, वो कह रहे हैं कि ये ऐसा तो नहीं कि पाँच साल में हो गया, और इसके पाँच पाँच साल पहले रघुवर दास की सरकार थी, आपने ही कहा कि केंद्र में सरकार थी डबल इंजन की, तो कहा कि आपने क्या कदम उठाए। दूसरा वो ये कहते हैं कि जहाँ तक तुष्टिकरण की बात है, वो कहते हैं कि चूंकि चुनाव आया और लोकसभा चुनाव के समय से ये देखा गया कि भारतीय जनता पार्टी jharkhand में बहुत मुखर हो गई बांग्लादेशी घुसपैठ को लेकर, उसके पहले इस मुद्दे पर इतना कहा नहीं। और वो कहते हैं कि आप इन चूंकि संताल में कमजोर हैं और 2019 में प्रदर्शन भी अच्छा नहीं रहा, अगर पाकुड़ और साहेबगंज ही दो जिलों को देख लें तो पाँच छः में से पाँच सीटें उनके खाते में है। तो कह रहे हैं कि आप हिंदू वोटों का ध्रुवीकरण करने के लिए बांग्लादेशी घुसपैठ का मुद्दा आप लोगों ने अचानक से उठाना शुरू किया।
पहली बात तो मैं भी भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता हूँ और भारतीय जनता पार्टी के एक कार्यकर्ता होने के नाते देश के सवाल पर, देश की सुरक्षा के सवाल पर अगर सदन के अंदर ये सवाल उठाते हैं तो वो सवाल केवल anant ojha का सवाल नहीं होता है, वो भारतीय जनता पार्टी के विचारों के साथ जुड़ा हुआ होता है। और इसीलिए कल और आज में ये अंतर है कि कल भारतीय जनता पार्टी के जो सरकार थी, रघुवर दास जी की जब सरकार थी, उस सरकार में भी हमने ये सवाल उठाया और कार्रवाई होती थी। अगर हमने अपने ज़िले में, साहेबगंज ज़िले में, पाकुड़ ज़िले में पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया जो एक अतिवादी संगठन है, उस पर प्रतिबंध लगाने का सवाल उठाया, तो उस प्रतिबंध लगाने की सवाल का जवाब में सरकार ने उस पर प्रतिबंधित करने का काम किया। अगर हमने एनआरसी अपडेशन की बात उठाई कि एनआरसी की प्रक्रिया इस क्षेत्र में चालू की जाए, तो पूर्ववर्ती रघुवर उस समय भी उस समय भी JMM कांग्रेस के लोगों को सरकार भले ही भाजपा की थी, जब हम सदन के अंदर ये सवाल लाते थे तो राज्य की सबसे बड़ी पंचायत इस बात की साक्षी है कि JMM कांग्रेस के लोग, यहाँ तक कि उनके जो विधायक दल के नेता है, वो खड़े होकर के घुसपैठियों के समर्थन में खड़े हो जाते थे। इससे बड़ा इस राज्य के लिए दुर्भाग्यपूर्ण नहीं हो सकता है। और उस समय रघुवर दास जी की सरकार उस पर कार्रवाई करती थी। अंतर आज ये है कि वोट बैंक की राजनीति के कारण, तुष्टिकरण की पोषित करने वाले कृत्य के कारण इतने अंधे हो चुके हैं कि इनको आदिवासियों का हित भी दिखाई नहीं देता है, इनको इस राज्य का हित भी दिखाई नहीं देता है। जल जंगल जमीन का नारा तो ये लगाते हैं, लेकिन jharkhand में को बांग्लादेशी घुसपैठियों का पनाहगार बनाने की दिशा में वहाँ पर ये मौन साध लेते हैं। मैंने विधानसभा के अंदर ये सवाल किया था कि साहेबगंज जिले के मेरे खुद के विधानसभा के लोगों के नाम से rajmahal के रहने वाले लोगों का दुमका जिला के जरमुंडी प्रखंड के तलझारी में वहाँ उनका अवैध रूप से वैध नागरिक प्रमाण पत्र बनाने की कार्रवाई चल रही है, जो पुलिस ने पकड़वा पकड़ा है। मैंने कहा इसकी जांच कराई जाए, सरकार ने कहा कि सीआईडी जांच करा रहे हैं। तीन साल तक हम सवाल उठाते रह गए, तीन साल तक लगातार इस आवाज़ को देते रह गए, लेकिन आज तक सीआईडी जांच का फलाफल नहीं आया। तो इनकी नीयत पता चलती है। दूसरी बात, जो कह रहे हैं कि ये नहीं हुआ है, पूर्ववर्ती रघुबर दास जी की सरकार थी। मैं सरकार सरकार से बात नहीं करता हूँ, मैं एक ऐसे जनप्रतिनिधि हूँ कि मैं हमेशा इस बात को कहता हूँ, ऑन रिकॉर्ड में मैंने कहा है विधानसभा के अंदर कि सरकार सरकार होती है।
जी।
एक राजनीतिक दल आते हैं, राजनीतिक दल स्थापित होते हैं, लेकिन सिस्टम चलता है। तो रघुबर दास जी की सरकार में अगर बात करते हैं राजनीतिक दल के होने के नाते 2014 से 19 के बीच में राजमहल विधानसभा क्षेत्र के उधवा प्रखंड में केवल 8000 मतदाता बढ़ते हैं। मैं बड़े जिम्मेवारी पूर्वक इस बात को कहता हूं कि राजमहल विधानसभा क्षेत्र के उधवा प्रखंड में 8000 मतदाता बढ़ते हैं एक प्रखंड में, और 2019 से 24 के बीच में वहाँ 22,000 से अधिक मतदाता बढ़ते हैं। तो यह जो अप्रत्याशित वृद्धि है, ये प्रत्याशित वृद्धि आया कहाँ से? कौन सा ऐसा स्कीम लाए कि खटाखट स्कीम के साथ जो है अचानक मतदाताओं की संख्या बढ़ गई? ये वोट जिहाद, ये लव जिहाद इन्होंने प्रारंभ किया, लव जिहाद से इन्होंने लैंड जिहाद किया और उसी रास्ते ये वोट जिहाद की तैयारी कर रहे हैं। उन अवैध रूप से लोगों का आखिर कौन लोग है? मैं तो चुनाव आयोग के पास, जो वैधानिक संस्था है, संवैधानिक संस्था है, हमारा उसके प्रति आदर बोध भी है। ये चुनाव आयोग के पास हमने गुहार लगाया है, राज्य के पास भी लगाया है, केंद्रीय चुनाव आयोग के पास भी गुहार लगाया है कि आप एक बार जांच कराइए इतनी अप्रत्याशित वृद्धि हुई कहाँ से। 2014 से 19 के बीच में एक मतदान केंद्र में मात्र 70-80 जो नैसर्गिक वृद्धि होती है वही दर्ज होता है, और 19 से 24 के बीच में 600 से 1400 वृद्धि हो जाता है। तो ये वृद्धि हुआ कहाँ से, कौन लोग आया है? तो कहीं ना कहीं ये सरकार के मौन समर्थन होने के कारण और ये घटनाएं घटी है और इसके कई जीवंत उदाहरण राज्य ने देखा है। आप देखिए, विधानसभा में आज तक किसी ने हिम्मत नहीं किया। जब नौजवान हमारे रोजगार की मांग करना शुरू किए तो इन्होंने नमाज, विधानसभा के कक्ष में नमाज करने का कर, कर नमाज कक्ष बनाने का काम किया। चर्चा मांग किए रोजगार के बारे में, इन्होंने नमाज करण करने का काम किया। तो ऐसी पूरे राज्य के अंदर घटनाएं पड़ी हुई है। तो इससे इस बात का पुष्टि है कि इस ये राज्य में JMM कांग्रेस के नेतृत्व के Hemant Soren जी की सरकार लगातार तुष्टिकरण के कारण इन घुसपैठियों के बारे में मौन साधे हुए है और उसी मौन का परिणाम है कि आज साहेबगंज जिला, पाकुड़ जिला की डेमोग्राफी इस शासन में बहुत तेज़ी से बढ़ी है।
देखिए, आप लोग लोकसभा चुनाव के समय से ही ऐसा लगा कि विधानसभा चुनाव की भी तैयारियां साथ-साथ शुरू हो गई थी और ऐसा लगा कि भारतीय जनता पार्टी के लिए सबसे बड़ा मुद्दा ही बांग्लादेशी घुसपैठ है।
सरकार अगर अप्रत्यक्ष तौर पर मानती भी है, या सरकार में जो पार्टी है jharkhand मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस, वो अप्रत्यक्ष तौर पर अगर मानती भी है कि घुसपैठ हुआ, तो वो दो आरोप आप पर लगाते हैं कि घुसपैठ की का की जब आप बात करते हैं तो एक उंगली आप सरकार की तरफ उठाते हैं तो चार आपकी तरफ होती हैं। क्यों? क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं की सुरक्षा केंद्र के जिम्मे है और केंद्र में बीजेपी की सरकार है, केंद्रीय गृह मंत्रालय देखता है आंतरिक सुरक्षा को। दूसरी बात ये कि जो इस आधार कार्ड के बारे में सबसे ज़्यादा कहा जाता है कि उन्होंने आधार कार्ड बनवा लिए, जिसे केंद्र सरकार ने जब लॉन्च किया तो कहा ये सबसे सुरक्षित पहचान का ये है। तो वो दो सवाल उठाते हैं कि आपने जिसको सबसे सुरक्षित बताया उसी के बारे में आप कह रहे हैं कि आपने बड़े पैमाने पर लोग कार्ड बनवा रहे हैं। दूसरा कि बॉर्डर पार करके आ रहे हैं तो आपकी जिम्मेदारी थी रोकना, लेकिन आप हम पर आरोप लगा रहे हैं।
ये थोड़ा राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य का विषय है और नब्बे के दशक से बांग्लादेशी घुसपैठ के विषय को हम लोगों ने लड़ा है, संघर्ष किया है और उस समय जब शासन सत्ता इस बात को मानने को तैयार नहीं थी कि घुसपैठ हो रहा है, उस समय शासन सत्ता को एहसास कराने का भी हम लोगों ने काम किया कि देखो ये बांग्लादेशी घुसपैठ क्यों हो रहा है। यह जिसके साथ गलबहिया डाल करके अभी वर्तमान jharkhand मुक्ति मोर्चा सरकार चला रही है, वैसी पार्टी जो इस देश के अंदर छद्म सेकुलरवाद के नाम पर इस देश के साथ महापाप किया है और उन्हीं के किए हुए पापों की सज़ा आज देश अनेक मोर्चे पर भुगत रहा है। उसमें से एक बांग्लादेशी घुसपैठ की भी समस्या है। जब असम के अंदर आपको थोड़ा इसको इसलिए मैंने कहा कि राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य में है, असम के अंदर 1980 के दशक में घुसपैठ होना प्रारंभ हुआ। वहाँ के छात्र युवाओं ने सड़क पर आंदोलन किया, कांग्रेस उसको नकारते रही, दमनात्मक कृत्य करते रही। जब आंदोलन उग्र हुआ तो आईएमडीटी एक्ट आईएमडीटी एक्ट उन्होंने ही कांग्रेस के शासन ने ही लगाया। ठीक है, उसका हश्र उन्होंने बाद में जो उनकी नीति रही है उसी नीति के तहत उन्होंने उसका हश्र भी किया। तो उसी प्रकार से इस jharkhand और एकीकृत बिहार था, उस बिहार के समय में भी इन लोगों ने इसी प्रकार का पाप किया है, जिसके कारण से आज ये दंश हमको झेलना पड़ रहा है। आज उनको कौन रोका था? आज़ादी के पैंसठ सत्तर सालों तक उन्होंने देश की शासन व्यवस्था पर प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष राज किया। बांग्लादेश के साथ हमारी सीमाओं को सुरक्षित बनाने का जिम्मेवारी किसको थी? खुली सीमा उन्होंने करने का काम किया। आज नरेंद्र भाई मोदी जी है जो बड़े पैमाने पर सीमाओं के ऊपर बाड़ लगाने का काम तेजी से चल रहा है और तेजी से न केवल तेजी से चल रहा है बल्कि उसको सीधे तरीके से मॉनिटरिंग करने का भी काम प्रत्यक्ष रूप से भी चल रहा है। ये खुली किताब की तरह सबके सामने है और हमारी सीमा खुली रहने के कारण ही ये घुसपैठिए आसानी से इसका मार्ग चुनते हैं। और चूँकि ये जो मैंने कहा कि छद्म सेकुलरवाद, चाहे कांग्रेस पार्टी हो, चाहे कम्युनिस्ट पार्टी हो, चाहे वो ममता दीदी के पार्टी हो, चाहे jharkhand मुक्ति मोर्चा भी उसी रास्ते पर चल पड़ी है, चाहे राजद पार्टी हो, ये सब लोग जो छद्म सेकुलरवादी राजनीतिक दल है, ये उनके संरक्षण में आकर के खड़े हो जाते हैं।
आप, मैं आपके माध्यम से राज्य की जनता को बताना चाहता हूँ कि रघुवर जी की सरकार थी और आज Hemant Soren जी की सरकार है। रघुवर जी की सरकार में भी जब घुसपैठियों के बारे में सवाल करते थे तो कांग्रेस के सबसे बड़े नेता आदरणीय आलमगीर आलम साहब वो उन घुसपैठियों के बाद में सवाल पर सदन के अंदर खड़ा हो जाते थे। और आज जब सवाल लाते थे इस सरकार में भी, तो अभी वो सरकार में थे। लेकिन आपने देखा होगा कि जब हमने 2022 में गैर सरकारी संकल्प लाया था और मैंने दो ही मांग कहा था, किया था। एक, अगर मुझे लगता है कि मैं लगातार, वो हमेशा सदन में इस बात को कहते थे कि जब से anant ojha विधायक बनकर के आए हैं सदन में, तब से बांग्लादेशी घुसपैठी, बांग्लादेशी घुसपैठी की बात करते हैं। हमने कहा कि अगर मैं सवाल करता हूं, मुझे लगता है कि मेरे क्षेत्र की ज्वलंत मुद्दे हैं, तो आप एक उच्च स्तरीय टास्क फोर्स बना दीजिए और पूरे जो समेकित रूप से जो घटनाएं घट रही है, चाहे रबिका पहाड़ी के टुकड़ों में काट काट करके हत्या करने के कारण जो अतिवादी विचार इस इलाके में आ रहे हैं, चाहे जाली नोटों का तस्करी हो रही है, चाहे जाली रेल टिकट की तस्करी हो रही है, चाहे बड़े पैमाने पर तस्करों का गिरोह इस इलाके में पनप रहा है, तो ऐसे जो घटनाएं घट रही है, जल जंगल जमीन छीने जा रहे हैं, मदरसों की संख्या बढ़ते जा रही है, सरकारी ज़मीनों पर कब्जे होते जा रहे हैं, आप एक टास्क फोर्स बना करके जांच तो करवा लो। और दूसरा मैंने कहा था कि साहेबगंज और पाकुड़ जिले का एक मिनी एनआरसी करवा लीजिए। लेकिन उस समय संसदीय कार्य मंत्री के नाते कल रघुवर सरकार में भी वो उछल करके खड़े होते थे उनके समर्थन में, और आज जब सरकार में मंत्री के नाते उत्तर देते हैं तो सदन के अंदर ऑन रिकॉर्ड में है, जो मुझे खुशी है और मैं आभार व्यक्त करता हूं माननीय उच्च न्यायालय के प्रति कि माननीय उच्च न्यायालय ने भी उन्हीं भावनाओं को और केंद्र सरकार ने भी उन्हीं भावनाओं को अपने हलफनामा में दर्ज कराया है कि उन्होंने कहा कि कोई टास्क फोर्स बनाने की जरूरत नहीं है, सरकार सक्षम है। उन्होंने न्यायालय में पहले दिन कहा कि नहीं, एक भी बांग्लादेशी नहीं पकड़े गए, अभी कहते हैं कि नहीं नहीं बांग्लादेशी पकड़े गए। तो ये इस प्रकार का विषय, ये इनके नीति और नियत और घुसपैठियों के प्रति प्रेम, इन Hemant Soren जी की पार्टी का हो चाहे कांग्रेस पार्टी का हो, ये घुसपैठियों के प्रति प्रेम इनका उजागर है और इनके ही किए हुए पापों की सजा आज jharkhand जैसे राज्य और jharkhand ही नहीं पूरा देश आज बांग्लादेशी घुसपैठियों का का दंश झेल रहा है।
Rajmahal seat पर वापस लौटते हैं। कई बार विरोधी आपके कहते हैं, खासतौर पर 2019 के जो विधानसभा चुनाव के नतीजे हैं उनको आंकड़े को उठाकर, कि अगर rajmahal seat पर अल्पसंख्यक वोटों का बिखराव नहीं होता तो anant ojha जी की राहें मुश्किल हो सकती थी। उसमें वो देते हैं कि आजसू पार्टी की तरफ से मोहम्मद ताजुद्दीन चुनाव लड़े। आजसू पार्टी का संताल परगना में बड़ा कैडर नहीं है, वो व्यक्तिगत रूप से चुनाव लड़े आजसू पार्टी की तरफ से और छिहत्तर हजार के करीब वोट ले आए। jharkhand मुक्ति मोर्चा की तरफ से केताबुद्दीन चुनाव लड़ते हैं, वो पच्चीस हजार के आसपास वोट ले आते हैं और अगर उन दोनों वोटों को मिला दे तो वो एक लाख का आंकड़ा पार कर जाता है। आप, आप इस सीट से जीते अट्ठासी हजार, कह लें कि तकरीबन नब्बे हजार वोट आप लेकर आए।
आप कितना सही मानते हैं उन दावों को और कितनी बड़ी चुनौती मानते हैं यहाँ पर जो अल्पसंख्यक वोटों का एक तरफ वोट करने का ट्रेंड रहा है?
नहीं, यह तो दुर्भाग्यपूर्ण है। आप नेता किस लिए चुनते हैं? अगर ये मानसिकता है, इस मानसिकता के आधार पर वोटिंग होता है, तो निश्चित रूप से यह लोकतंत्र के लिए भी खतरनाक है। एक राजनीतिक कार्यकर्ता अपने दल के नाते हो, अपने दल से अलग हो, वो अपने मुद्दों पर लड़ाई लड़ता है, जनता के जो अपेक्षाएं हैं उन अपेक्षाओं पर लड़ाई लड़ता है, और केवल और केवल धार्मिक चादर ओढ़ा करके, जाति के चादर ओढ़ा करके, क्योंकि मैंने इसलिए कहा कि यही पाप कांग्रेस पार्टी ने आज़ादी के बाद पैंसठ सत्तर सालों तक इन लोगों ने पाप किया है। ये विभाजनकारी राजनीति, ये तुष्टिकरण की राजनीति, ये जाति संप्रदाय की राजनीति, यही पाप इन लोगों ने किया है और उसी का परिणाम है कि इस प्रकार की लोकतांत्रिक व्यवस्थाएं में घट रही है। मैं तो उस समीकरण पर नहीं जाता, लेकिन आपके माध्यम से जहां इस तरह की बातें होती है कि नहीं अल्पसंख्यक ये दो खड़े थे इसलिए हुए, तो हिंदू समाज में भी अलग-अलग समाज में लोगों को लोग खड़े थे। अगर हिंदू समाज में भी कोई कैंडिडेट इस प्रकार का सामूहिक अठारह कैंडिडेट खड़े थे,
जी।
अगर वो भी ध्रुवीकरण होता तो शायद उनके पास इस तरह का बोलने का उत्तर भी नहीं रहता। लेकिन मैं इन चीज़ों को नहीं मानता।
जी।
हम तो ये बात कह के आते हैं कि भाई जनता के सामने मुद्दे हैं। जैसे हमने कहा था कि अगर मेरे कार्यकाल में गंगा पुल का काम चालू नहीं हो पाया तो मैं anant ojha खुद के लिए वोट मांगने नहीं आऊँगा। आज मैं आपके चैनल के माध्यम से कह सकता हूँ कि इसी प्रकार का एक मांग rajmahal के लोगों का भी है। उस दिशा में कई प्रयास भी हुआ है। आदरणीय प्रधानमंत्री जी के निर्देशन में आदरणीय केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी जी ने कई प्रयास भी किया है। rajmahal से मानिकचक भी गंगा पुल बनना चाहिए, क्योंकि अगर सड़कें बनती है, अगर पुल बनता है, अगर बिजली मैंने पहुंचाने का काम किया, अगर अच्छी सड़कें देने का काम किया, मॉडल डिग्री कॉलेज बनाने का काम किया, सीवरेज युक्त शहर बनाने का काम किया, किसानों के लिए अगर कोल्ड स्टोरेज बनाने का काम किया, डेयरी का काम अगर हमने किया, तो ये किसी को विभाजन करके नहीं बना। समाज में रहने वाले, क्षेत्र में रहने वाले जो भी हमारे यहाँ का वैध नागरिक है, जो हमारे देश के नागरिक है, देश के मतदाता है, उन सभी के लिए कल्याण के सोच करके हमने काम किया। और मुझे विश्वास है कि जनता जब इन मुद्दों पर विचार करेगी, संवेदनशीलता के साथ विचार करेगी, तो ये तुष्टिकरण की राजनीति करने वाले लोग, ये धर्म के नाम पर राजनीति करने वाले लोग, एक राजनीतिक कह सकते हैं कि उपेक्षित बोध के साथ राजनीति करने वाले लोग, इस राजनीति का समाप्ति होगा। और इस क्षेत्र के जो विकास की गाथा हमने शुरू किया था, ये ठीक है कि इस सरकार की गलत नीतियों के कारण, चूँकि मुझे भी गर्व था कि मैं हमेशा सदन के अंदर इस बात को कहता था कि हमारे ज़िले से माननीय मुख्यमंत्री जी आते हैं। मैं हमेशा इस बात को कहता था कि हमारे ज़िले से माननीय मुख्यमंत्री इसी ज़िले से आते हैं। आप साहेबगंज में घूम लीजिए, मैं तो विपक्ष का विधायक हूँ, मुझे इस क्षेत्र की जनता ने सिर्फ इसी काम के लिए चुना है कि हमारी क्षेत्र की जो समस्याएं हैं, जो भावनाएं हैं, उन भावनाओं को राज्य की सबसे बड़ी पंचायत में उठा करके और उसका समाधान वहाँ से लेकर के आए।
जो भी समस्या है, लेकिन आज माननीय मुख्यमंत्री जी का जिला रहने के बावजूद भी आप देखिए, आप जो एन एच एट्टी वर्तमान कहलाता था, इस सवाल को मैंने कोविड के तुरंत बाद उठाया। सरकार ने सदन के अंदर कहा कि पंद्रह दिनों के अंदर हम उसको सड़क बनाने का काम चालू कर देंगे। पंद्रह दिन के जगह पर पाँच सौ दिन से भी ज़्यादा हो गया, सात सौ दिन हो गया, लेकिन वो नहीं बना। अंत में एन एच I के माध्यम से उसको डिपॉजिट में राशि मिला, उसको भी इन्होंने लटकाने अटकाने के कारण जो है वो भी काम कई जगहों पर तो शुरू भी हो गया, कई जगह राज मिर्जा चौकी से साहिबगंज के बीच में शुरू भी नहीं कर पाए। उसी प्रकार से यहाँ इंजीनियरिंग कॉलेज हमने स्वीकृति कराया था, ये पूर्ववर्ती रघुवर दास कर, सरकार में स्वीकृत हुआ। जमीन आवंटन को लेकर के इन्होंने आज तक उसको पूरा नहीं किया। मेडिकल कॉलेज की स्वीकृति भारत सरकार के सहयोग से होनी है, उसको लेकर के हम लोगों ने सदर अस्पताल के बगल में सुझाव दिया कि इसी को क्षेत्र को कर एकीकृत करके और यहाँ मेडिकल कॉलेज स्थापित कराया जाए, तो उसको इन्होंने वन भूमि का ज़मीन उपलब्ध करा दिया। उसी प्रकार से राज उधवा के अंदर डिग्री कॉलेज का हमने डिमांड किया था कि उधवा में डिग्री कॉलेज स्थापित हो जाएगा तो पौने दो करोड़ की आबादी को राहत मिलेगा। उसी प्रकार रघुवर दास की सरकार में हमने ये आपको किसान भाइयों के हित में एक योजना लाई थी वहाँ उधवा में चालू करने का। तो ये इसी प्रकार का इन्होंने इस क्षेत्र के साथ उपेक्षा किया है और मुझे लगता है कि इनके पास, हमारे प्रतिपक्ष के साथियों के पास विकास का एजेंडा नहीं है, इसलिए जनता को लगातार भ्रमित करने का काम, कभी जाति के नाम पर, कभी क्षेत्रीय भावना के नाम पर, कभी गली के नाम पर, कभी अन्य मुद्दों पर ये भटकाव करने के लिए तैयार बैठे हैं।
रघुवर सरकार के कार्यकाल में एक इंटरनल सर्वे की रिपोर्ट के आधार पर अखबारों में जो छपा उसमें ये दावा किया गया कि आने वाले 20 वर्षों में पाकुड़ और जो साहेबगंज जिला है वो अल्पसंख्यक बहुल जिला बन जाएगा। और जिस तरह का दावा आप लोग भी कर रहे हैं कि पिछले चार साल में आबादी बढ़ी है, अभी भी आप देखेंगे कि संताल में 2019 में प्रदर्शन अच्छा नहीं रहा। इन दो जिलों की ही छः विधानसभा सीटों में से पाँच इंडिया के खाते में है। इस चुनाव में आप कितनी बड़ी चुनौती के तौर पर देखते हैं और कितनी बड़ी जिम्मेदारी आपकी हो जाती है कि ज़्यादा से ज़्यादा सीटें भारतीय जनता पार्टी के खाते में डाली जाए संताल से?
ये पहली बात तो ये जो बांग्लादेशी घुसपैठ का विषय है और उसके कारण से जो जनसांख्यिकी बदलाव हुआ है, खुद मेरी, मेरे व्यक्तिगत जीवन के लिए भी और राजनीतिक क्षेत्र के लिए भी, ये हमारे लिए राजनीतिक मुद्दा नहीं है। यह मुद्दा राजनीतिक विषय नहीं होकर के इस क्षेत्र के रहने वाले जो भी नागरिक हैं, जिनके मन में भी भारत माता की जय का उद्घोष निकलता है, ऐसे सभी नागरिकों के लिए यह हमारे लिए जीवन मरण का प्रश्न है। मैं उसको राजनीतिक चश्मे से नहीं देखता और वो संघर्ष का भी जो रास्ता है, यह बांग्लादेशी घुसपैठियों के खिलाफ, यह राजनीतिक एजेंडा हमारा नहीं है। क्योंकि इस क्षेत्र के लोगों का जो दर्द है, इस क्षेत्र के लोगों तो भारतीय जनता पार्टी उसकी आवाज़ बनी है। जहाँ तक रही राजनीतिक एजेंडे के विषय को लेकर के, तो आपने देखा होगा कि किस जो अभी Hemant Soren जी की जो गठबंधन सरकार है, चाहे JMM के लोग हो, कांग्रेस के लोग हो, इन लोगों ने किस प्रकार से समाज के सभी वर्ग के लोगों को भ्रमित करने का काम किया। इन्होंने कहा नौजवानों से कि हम पाँच लाख रोजगार देंगे, पाँच लाख रोजगार नहीं दे पाए तो उनको पाँच हज़ार और सात हज़ार बेरोजगारी देंगे। आज नौजवान सड़क पर खड़ा होकर के पूछ रहा है कि भैया मेरा पाँच लाख रोजगार क्या हुआ, आज पाँच हज़ार सात हज़ार बेरोजगारी भत्ता कितने लोगों को दिया। इन्होंने कहा गरीब महिलाओं को प्रति वर्ष हम बहत्तर हज़ार रुपया उनको सहयोग करेंगे। आज तीन लाख साठ हज़ार देने, पाँच साल में तीन लाख साठ हज़ार देने की जगह पर एक हज़ार दो हज़ार रुपया दे करके लोगों को भ्रमित करने का काम कर रहे हैं। उसी प्रकार से इन्होंने संविदा कर्मियों को कहा कि तुम्हारा जीवन की सुरक्षा देंगे, स्वयं माननीय मुख्यमंत्री जी ने कई बार अवसर पर कहा। तो ऐसे भ्रमपुर उसी तरह से किसानों के लिए, महिलाओं के बारे में, महिलाओं की सुरक्षा के बारे में, आदिवासियों की सुरक्षा के बारे में अनेक अबुआ दिसुम अबुआ राज, आज अबुआ दिसुम अबुआ राज की लड़ाई लड़ने वाले जो उनके अग्रणी नेता है, आज आप उठा करके देखिए सीता सोरेन जी कौन है, जो अलग राज्य की लड़ाई के अग्रणी नेताओं की उनकी ही धर्मपत्नी है। उसी प्रकार से आदरणीय लोबिन हेम्ब्रम जी कौन है, जब लोबिन हेम्ब्रम तो पूरे पाँच सालों के अंदर जो सवाल खड़ा किए वो वही तो सवाल खड़ा किए कि आपने कहा कि असली झारखंडी की क्या पहचान उन्नीस सौ बत्तीस का हो जिसके पास खतियान। और भारतीय जनता पार्टी के विधायकों ने चूंकि अलग राज्य भारतीय जनता पार्टी ने बनाया है, इसलिए इस राज्य के प्रति, यहाँ के लोगों के प्रति दर्द भारतीय जनता पार्टी को है। श्रद्धेय पंडित अटल बिहारी वाजपेयी जी ने यहाँ के लोगों के सपनों को पूरा करने का काम किया था। और हम सदन के अंदर आए, इन्होंने कहा कि बत्तीस का खतियान लाएंगे हम। सदन के अंदर भारतीय जनता पार्टी ने खड़े होकर के सारे विधायकों ने सरकार को समर्थन दिया कि जैसे रघुवर दास जी की सरकार ने वो दिल्ली को नहीं ले गए थे, उन्होंने वो दिल्ली के पास नहीं गए, उन्होंने मंत्रिपरिषद में लाया और ला करके उन्होंने आज भी नियुक्तियां जो कर रहे हैं ये, ये रघुवर दास जी की सरकार के आधार पर ही कर रहे हैं। तो इसी प्रकार के ये भ्रमपूर्ण वातावरण बना करके यहाँ के संताल परगना के लोगों को, jharkhand के लोगों को भ्रमित करने का काम किया और उसके आधार पर उन्होंने जनादेश लिया। ये सही है कि यहाँ की डेमोग्राफी बदली है और बदली हुई डेमोग्राफी के हिसाब से भी कई समीकरण निश्चित रूप से प्रभावित हुए हैं, लेकिन आज भी jharkhand और झारखंडियत की सोच रखने वाले, जो jharkhand के बारे में अच्छा सोचने वाले जो लोग हैं, हम उनके बीच में जाएंगे और इनके जो कारगुजारियां है, इन्होंने जो भ्रामक जनादेश लेने का काम किया, झूठे वादे करके जनता के बीच में आए, इन वादों को उनको याद दिलाएंगे। और इसीलिए हमारी परिवर्तन यात्रा जो चल रही है, उस परिवर्तन यात्रा में जिस प्रकार से लोगों का आशीर्वाद मिल रहा है, यह इस बात का संकेत है कि jharkhand मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस के गठबंधन की सरकार जा रही है और भारतीय जनता पार्टी की सरकार आ रही है।
आपने लोबिन हेम्ब्रम का जिक्र किया, अभी सीता सोरेन का जिक्र किया। एक सवाल लगातार उठाया जा रहा है पिछले छः सात महीने के घटनाक्रम को लेकर कि संताल में सीता सोरेन और लोबिन हेम्ब्रम और उधर कोल्हान में चंपाई सोरेन और उससे पहले गीता कोड़ा, कि जो भारतीय जनता पार्टी देश की, विश्व की सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी होने का दावा करती है, जो jharkhand में बताती है कि हम मजबूत स्थिति में हैं, क्या वो आयातित नेताओं के सहारे jharkhand मुक्ति मोर्चा को हराएगी? ये सवाल बहुत उठ।
नहीं, सवाल हमारा आयातित नेता के नाते नहीं, ये कौन लोग हैं, आप चंपई सोरेन जी का आपने देखा होगा व्यक्तित्व, सदन के अंदर हम लोगों ने भी देखा होगा, विपक्ष के सदस्य के नाते हम लोग भी सवाल करते थे उनसे। वो jharkhand मुक्ति मोर्चा अबुआ दिसुम अबुआ राज के अग्रणी नेता थे। इन्होंने जो मुद्दे खड़ा किए थे उन्नीस सौ असली झारखंडी की क्या पहचान, बत्तीस का हो जिसके पास खतियान, इन्होंने जो नारे दिए थे आज उसका मोह भंग हुआ है। और मैंने पहले ही कहा कि यहाँ के लोगों के सपने को पूरा करने के लिए लड़ाई तो मरांग गोम के जयपाल सिंह मुंडा जी के समय से अलग राज्य की लड़ाई चल रही थी, भारतीय जनता पार्टी भी लड़ाई में अग्रणी भूमिका निभाई, लेकिन उस सपने को पूरा करने का काम पंडित अटल बिहारी वाजपेयी जी ने जो रांची के मोराबादी मैदान में जो वादा करके गए थे, उन्होंने यहाँ के लोगों की भावनाओं को समझा और जो कह कर गए थे उसको पूरा करने का काम किया। आज नरेंद्र भाई मोदी जी इस देश के प्रधानमंत्री हैं। धरती आबा भगवान बिरसा मुंडा जी की माटी को नमन करने का किसने किया? जनजाति गौरव दिवस के रूप में किसने स्थापित किया? कांग्रेस के बड़े युवराज इसी रास्ते से जाते हैं, इसी संथाल परगना के माटी से जाते हैं, बगल के रास्ते से वो यात्रा करके निकलते हैं, उनको फुर्सत नहीं होती है सिद्धो कानू चांद भैरव फूलो झानो की माटी को नमन करने का। ये देश के प्रधानमंत्री आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी हैं जो भोगनाडीह की माटी को जाकर के नमन करते हैं, जिन्होंने अंग्रेजी दास्ता के खिलाफ लड़ाई किया था। देश के गृह मंत्री आदरणीय अमित शाह जी आते हैं और अमित शाह जी साहेबगंज में परिवर्तन सभा को संबोधित करने से पहले उस भोगनाडीह के माटी को जाते हैं और उस माटी को प्रणाम करके, उनके वंशजों को प्रणाम करके तब साहेबगंज की सभा में आते हैं। ऐसा jharkhand हमारे मन में है। तो jharkhand के बारे में, jharkhand के हितों की रक्षा करने के बारे में जो भी इस लड़ाई में साथ रहते हैं, भारतीय जनता पार्टी उनको साथ लेकर के और लड़ाई का के साथ आगे बढ़ना चाहती है।
आप चुनाव घोषणा पत्र अभियान समिति के संयोजक भी हैं। अभी तक अंदर जो आपकी पूरी कमेटी है उसमें मंथन पर कौन से मुद्दे निकल कर आए, और चूंकि आपने कहा था कि जनता से सुझाव भी मांगे जाएंगे, तो इस चुनाव में बीजेपी बांग्लादेशी घुसपैठ के अलावा और किन मुद्दों को लेकर जनता के बीच जा रही है?
देखिए, jharkhand आज परिवर्तन को आतुर है। jharkhand की आम जनता में यह का विश्वास ये सरकार खो चुकी है और भारतीय जनता पार्टी पूरे देश के अंदर ये बात स्थापित है, विशेष करके हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी के बारे में कि ये मोदी की गारंटी है, अगर मोदी जी ने कहा तो वो निश्चित ही पूरा होगा। हमारे लिए वो घोषणा पत्र केवल नारा नहीं होता है, हमारे लिए हमारे संकल्पों को सिद्धि तक ले जाने का वो मार्ग होता है। और इसीलिए अभी आपने लोकसभा, संपन्न लोकसभा का चुनाव हुआ, हमारे भारतीय जनता पार्टी के घोषणा पत्र में हम लोगों ने कहा था कि सत्तर वर्ष से आयु के जो ऊपर के लोग होंगे उनको हम आयुष्मान भारत के साथ जोड़ेंगे, सभी नागरिकों को। आप देखे होंगे कि पिछले मंत्रिपरिषद में वो निर्णय होकर के आ भी गया, वो इम्प्लीमेंट हो गया। उसी तरह से जो इस राज्य को जिस चौराहे पर ला करके ये सरकार ने खड़ी की है, यहाँ नौजवानों के मुद्दे हैं, उनके रोजगार के मुद्दे हैं, जिसको सरकार ने पूरी तरह से छलने का काम किया है। यहाँ हमारे संविदा कर्मियों के मुद्दे हैं, हमारे विभिन्न आउटसोर्सिंग के आधार पर जो युवा अपनी श्रम शक्ति को बेहतर jharkhand बनाने में लगा रहे हैं, उन आउटसोर्सिंग कर्मियों के मुद्दे हैं, यहाँ किसानों के मुद्दे हैं, महिलाओं के सम्मान के मुद्दे हैं, जिसको पूरी तरह से इस सरकार ने छलने का काम किया। बहत्तर हज़ार रुपया का प्रति साल देने का वादा करके तीन लाख साठ हज़ार के जगह पर एक हज़ार, दो हज़ार दे करके और अपने आप को ढिढोरा पिटने का काम कर रही है। तो ऐसे सारे मुद्दे जो राज्य के लोगों के सवाल है, वह सवाल आज भी हमारे सामने है और निश्चित रूप से सबको समेकित रूप से उसी प्रकार से राज्य के सर्वांगीण विकास, हम राज्य को किस दिशा में ले जाना चाहते हैं, हम पर्यटन के क्षेत्र में कैसे इस राज्य को खड़ा करके और रोजगार के नए अवसर पैदा कर सकते हैं, हम इंडस्ट्रियल एरिया डेवलप करके ज़िलों को यूनिट मान करके कैसे उसको स्थापित कर करते हैं। ऐसे ढेर सारे सुझाव यहाँ के नागरिकों के द्वारा, यहाँ के युवाओं द्वारा, यहाँ के महिलाओं के द्वारा, यहाँ के आउटसोर्सिंग कर्मियों के द्वारा, यहाँ के संविदा कर्मियों के द्वारा, यहाँ के किसान पंचायत के माध्यम से किसान भाइयों के द्वारा हमारे पास आए हैं। और भारतीय जनता पार्टी अपनी पूरी वचनबद्धता के साथ जो हमारा घोषणा पत्र में जो मुद्दे होंगे, जो विशेष जनता के सुझाव आएंगे, उसको पूरी पारंगतता के साथ समेकित रूप से संकलित करके और हम उसको घोषणा पत्र में शामिल करेंगे।
आपने रोजगार का जिक्र किया और आप लोग रोजगार को लेकर सरकार को घेर भी रहे हैं, लेकिन सवाल उठते हैं इस बात को लेकर कि उनके पास गिनाने के लिए है कि उन्होंने एक जेपीएससी की परीक्षा सफलतापूर्वक संपन्न कराई और नियुक्तियां दी, दूसरी जेपीएससी की परीक्षा मुख्य परीक्षा हो चुकी है, परिणाम का इंतजार है। जेएसएससी सीजीएल की परीक्षा को भी वो सफलतापूर्वक कराने का क्रेडिट ले रहे हैं। इसके अलावा पंचायत सचिव, हाई स्कूल टीचर, लेखा पदाधिकारी की नियुक्तियों को उपलब्धि के तौर पर बता रहे हैं। इसके अलावा अन्य नियुक्तियां हैं। वो कहते हैं कि बीजेपी पाँच साल के कार्यकाल में जब पूर्ण बहुमत की सरकार उनकी थी, जेपीएससी की कोई एक परीक्षा नहीं ले पाई, जेएसएससी सीजीएल की परीक्षा नहीं हो पाई। इसके बाद पारा टीचरों का जो मुद्दा है, पूरे साल पाँच साल पारा टीचर आंदोलन करते रहे। आंगनबाड़ी सेविकाओं पर लाठीचार्ज के मुद्दे को बहुत कहा जाता है कि सरकार गिरने की एक बड़ी वजह वो रही। वो कहते हैं कि हमने उनका मानदेय बढ़ाया, पारा टीचरों को भी संतुष्ट किया है। तो आप जब अब जाएंगे चुनाव में और घोषणा पत्र में भी अगर रोजगार का वादा करेंगे, तो इस बार क्यों जनता भरोसा करे रोजगार के मुद्दे पर भारतीय जनता पार्टी पर?
पहली बात तो हमारी साख है समाज में, जिन बातों को दोनों दलों के भावनाओं को समझ जनता देख रही है। एक तरफ भारतीय जनता पार्टी की सरकार रही, रघुवर दास जी की सरकार रही, इसी राज्य के अंदर सदन के अंदर जब रघुवर दास जी ने सभी राज्य के सभी लोगों को निमंत्रण दिया कि आइए समेकित रूप से हम एक रोजगार नीति हम बना लें, एक नियोजन नीति हम बना लें। तो आदरणीय जो आज के माननीय मुख्यमंत्री हैं, उस मुख्यमंत्री जी ने सदन के अंदर कहा था कि हम आपको अगर सुझाव नहीं देंगे तो आप रोजगार नहीं देंगे क्या? रघुवर दास जी की सरकार ने समाज के सभी वर्गों को, सभी राजनीतिक दलों को, सभी समाज संगठनों को निमंत्रित करके और हमें जो अच्छा लगा, एक ठोस नियोजन नीति बनाते हुए हम लोगों ने एक लाख तीन हजार नौजवानों के हाथों में सरकारी नौकरी देने का काम किया। जो झारखंडी हित की भावना है, उस झारखंडी हित की भावना को रखते हुए खुद आप साहेबगंज जिले में यहाँ के रहने वाले जो बच्चे हैं उनके हाथों में रोजगार देने का बात किया। आपने क्या किया? आपने कहा बत्तीस का खतियान लाएंगे, आपने नहीं लाया। जब नौजवान रोजगार मांगने की बात कहे, आपने सभी लोगों को कहा कि हमें आने दीजिए, हम ये कर सपने कर देंगे। उसके सपनों को लाठी के सहारे इन्होंने वादा हमने नहीं किया था, इन्होंने वादा किया था। हम तो केवल सदन के माध्यम से इनके वादे को याद दिला रहे थे। लाठी और डंडे के सहारे उनकी आवाज़ को इन्होंने दबाने का काम किया और उसका परिणाम हुआ कि जब जब रोजगार की बात हुई तो कभी इन्होंने रोजगार के मुद्दे पर नमाज कक्ष चलाया। जब रोजगार के मुद्दे की बात हुई तो इन्होंने कहा कि बत्तीस का खतियान हम बनाएंगे। जब हम लोगों ने सर्वसम्मति से इनको अधिकार दे दिया तो फिर उस पर पलायन कर गए। जब नौजवानों के रोजगार पर आपने देखा होगा विधानसभा के अंदर, विधानसभा के अंदर हम लगातार, मैं तो एक सदस्य होने के नाते आज गर्व के साथ कह सकता हूँ कि विगत पौने पाँच वर्षों के कार्यावधि में हमने नौजवानों के सवाल, रोजगार के सवाल, संविदा कर्मियों के सवाल और सदन के अंदर रिकॉर्ड है इस बात का कि सरकार कैसे पलायन करती रही लगातार मुद्दे पर। तो हमारे पास काम करने की साख है समाज में। भारतीय जनता पार्टी ने काम किया है, रोजगार दिया है, यह भारतीय जनता पार्टी के विश्वास है। कुछ कमियां रही होगी हमसे, जिन कमियों के कारण या इनके द्वारा जो लाए गए जो भ्रमपूर्ण वातावरण थे, उस भ्रम के वातावरण में इस राज्य को ले जाने की दिशा में इन लोगों ने काम किया और जनादेश लिया। आज उस जनादेश पर कुठाराघात हुआ है, तो निश्चित रूप से अब राज्य की जनता भी समझ गई है, राज्य के युवा भी समझ गए हैं, संविदा कर्मी भी समझ गए हैं कि इनके हाथों से इस राज्य का भला नहीं हो सकता है। इसलिए समेकित रूप से भारतीय जनता पार्टी समाज के हर वर्ग समूह का चिंता करते हुए हम घोषणा पत्र लाएंगे और सरकार बनने के बाद, सरकार बनने के बाद उस घोषणा पत्र को संकल्प पत्र मान करके उसको सिद्धि तक पहुंचाने की दिशा में हमारा प्रदेश नेतृत्व राष्ट्रीय नेतृत्व के मार्गदर्शन में काम करेगा।
यहाँ पर लौटते हैं खास महल का मुद्दा। आपने पिछले चुनाव में एक आपके लिए एक प्राइमरी वादा था कि खास महल का मुद्दे का आप समाधान तलाशेंगे, उस पर पाँच साल में आप कितना बढ़ पाए और क्या आपको लगता है कि वो मुद्दा सुलझा नहीं तो लोगों की नाराज़गी झेलनी पड़ सकती है, तो फिर उनको कैसे समझा पाएंगे आपकी क्या हुआ?
पहली बात तो कि देखिए, इस सरकार का नियत में ही खोट है।
पूर्व के यहाँ के लोगों की जो भावनाएं थी, खास महल एक अंग्रेजों के समय का बनाया हुआ काला कानून, और मैंने सदन के माध्यम से लगातार इस बात को उठाते रहे, यहाँ के लोगों की भावनाओं को, दर्द को ले जाते गए और उस खास महल जैसे काले कानून की समाप्ति के लिए लगातार सदन के अंदर लड़ाई लड़ते रहे। पहले के भी जो नेतृत्व समूह थे, उन लोग उसकी सरकार थी, उन लोगों ने, हमारी भी सरकार रही है पूर्व में, उन्होंने उस समय के जो माननीय सदस्य उठाते रहे, लेकिन जो जनता की आकांक्षा थी उस आकांक्षा को सदन के माध्यम से हमने एक ताकत देने का काम किया। और पूर्ववर्ती रघुवर दास जी की सरकार ने हिम्मत दिखाते हुए, पहली बार हिम्मत दिखाते हुए इसका स्थायी समाधान करने की दिशा में पहल किया। और इसके लिए मेरे ही सवाल के आलोक में सरकार ने एक उच्च स्तरीय कमेटी बनाई, अधिकारियों की कमेटी बनाई। अधिकारी देश के अन्य राज्यों में, चूँकि राज भू राजस्व से जुड़े हुए विषय थे, इससे जुड़े हुए विषय को लेकर के देश के कई राज्यों में अध्ययन कराया, उसकी वैधानिक स्वरूप का अध्ययन किया गया और उस स्वरूप के आधार पर उन्होंने मंत्रिपरिषद के माध्यम से उसका स्थायी समाधान निकालने का काम किया। संजोग से रघुवर सरकार के कार्यकाल के अंतिम समय में इसका समाधान हो पाया। जब ये सरकार वर्तमान में आई, JMM कांग्रेस की सरकार आई, तो इस सरकार में भी कई अवसरों पर हमने इस मामले को उठाया। इन्होंने विधानसभा के अंदर रिकॉर्ड में है, इन्होंने कहा कि जो काम आज तक आप नहीं किए हैं उस काम को हम करेंगे। मैंने उनके पापों को चर्चा नहीं किया कि आप ही का पैंसठ वर्षों का किया हुआ पाप है। जिन प्रश्नों का समाधान जो लोग सौ वर्ष से, दो सौ वर्ष से रह रहे हैं, हम रैयतधारी है, हमारे पास लगान रसीद सरकार को हम देते थे, फिर भी खास महल का मोहर मार करके और हमारे साथ यहाँ के लोगों के साथ इन्होंने अन्याय किया था। लेकिन चूँकि राज्य के कई जिले भी खास महल जो विषय है उसके साथ जुड़े हुए थे, मैंने सदन के अंदर भी कहा, लेकिन पूरे राज्य के अधिकारियों ने राज्य के बारे में एक समेकित रूप से विचार करते हुए एक नीतिगत निर्णय लिया, मंत्रिपरिषद में पारित हुआ, गजट भी प्रकाशित हुआ। उसी गजट के आधार पर हमने सदन के अंदर ये सवाल लाया। सरकार लगातार लटकाते रही। कांग्रेस के विधायक दल के नेता भी सदन में जब उत्तर देते थे तो कहते थे कि आवेदन करवा दीजिए। जब लोगों ने आवेदन किया तो बोला कि एक महीने के अंदर करेंगे। मैंने पूछा क्या समाधान निकला, तो इनके पास समाधान नहीं था। स्वयं माननीय मुख्यमंत्री जी मेरे सवाल पर सदन के अंदर खड़ा हुए, उन्होंने कहा कि हम इसका स्थायी समाधान करेंगे, लेकिन इन्होंने इनकी नीयत में खोट थी। और इसका एक मैं उदाहरण देता हूँ कि पूर्ववर्ती रघुवर दास जी की सरकार में आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी की महत्वाकांक्षी योजना, हर परिवार को, हर गरीब को अपना छत मिले, सभी का सपना रहता है। उस छत देने के लिए प्रधानमंत्री आवास योजना का संरचना हुआ। रघुवर दास जी की सरकार में शहर के अंदर रहने वाले हजारों परिवारों का अपना घर बना, इसी खास महल के भूमि पर घर बना। और जैसे सरकार बदली, सरकार बदलने के एक महीने के बाद तक भी प्रधानमंत्री आवास से घर बनना बनता था। लेकिन जैसे इनको पता चला कि विधानसभा में हमने प्रश्न लाया कि भाई आप उसका अस्थायीकरण करिए, जो यहाँ के लोगों का दर्द था खास महल का, जिन लोगों का प्रधानमंत्री के आवास का पहला किस्त दूसरा किस्त भी मिल गया था, उसका किस्त इन लोगों ने रोकने का काम किया, क्योंकि इनके नीयत में खोट है। और कई बार हमने कहा, कई बार अवसर, जैसे मैंने सड़क के बारे में कहा कि ये नहीं चाहते थे पता कि rajmahal विधानसभा क्षेत्र में जो विकास की एक नई रूपरेखा हमने खड़ी खड़ी की थी, जो मैंने सैकड़ों योजनाएं गिना सकते हैं जिससे यहाँ के लोगों का भाग्य बदल सकता है, सैकड़ों योजनाएं जो खड़ी की थी, उन योजनाओं को इनको लटकाने, अटकाने, भटकाने की इनकी नीयत थी। उसी के तहत इन्होंने खास महल का भी प्रक्रिया को बाधित करते रहा, सड़क निर्माण की प्रक्रिया, इंजीनियरिंग कॉलेज को भी बाधित करते रहा, मेडिकल कॉलेज को भी बाधित करते रहा, यहाँ तक कि कोल्ड स्टोरेज जो 12 करोड़ से अधिक की लागत से बनाया है, बन करके तैयार है, उसको भी इन लोगों ने चालू नहीं किया। तो ऐसी सैकड़ों योजनाएं हैं जो यहाँ के लोगों का भाग्य और भविष्य बदल सकती है। उसमें खास महल भी प्रमुखता से मुद्दा था। मुख्यमंत्री जी ने सार्वजनिक रूप से बयान दिया है, सार्वजनिक रूप से कहा है। मैंने कई बार प्रश्न किया उसके अंदर, यहाँ जनसभा में प्रश्न किया, यहाँ जब आते थे तो मैं मिल करके उनको अस्थायी समाधान के लिए एक जनप्रतिनिधि होने के नाते आग्रह करता था, लेकिन इनकी नीयत अच्छी नहीं थी, इसके कारण से ये लंबित हुआ। मुझे विश्वास है कि आने वाली भारतीय जनता पार्टी की सरकार में यहाँ का जो खास महल का मुद्दा है, यह मुद्दा तो मैं तो नहीं मानता हूँ, मैं तो मानता हूँ कि ये खास महल समाप्ति की ओर है। उन व्यवस्थाओं में को और सरलीकृत करते हुए इसको इस दिशा में यहाँ के नागरिकों को उसको मालिकाना हक दिलाने का काम ये हम करेंगे।
आपने पीएम आवास का जिक्र किया और आपने आरोप लगाया कि उन्होंने किस्तें रोकी, लेकिन उनकी तरफ से ये कहा गया कि भाई साढ़े आठ लाख लोगों की लिस्ट हमने सौंपी थी, उसको केंद्र से स्वीकृति नहीं मिली। इसके बाद वो कहते हैं कि राशन कार्ड बड़े पैमाने पर नाम काटे गए और इसीलिए हमें अबुआ आवास योजना लेकर आनी पड़ी।
नहीं देखिए, आप पता तो करें, ये इनकी नीयत में अच्छी नहीं है। ये jharkhand को इसी प्रकार से भ्रमित करने का ये काम किया है। मैंने जो सवाल किया कि प्रधानमंत्री आवास योजना से साहेबगंज नगर के अंदर रहने वाले जो हमारे, जिनको अपने छत की लालसा में उन्होंने घर छोड़ करके किराए पर घर ले लिया, जिनको पहला किस्त जारी हो गया, दूसरा किस्त जारी हो गया, उसकी राशि रखी हुई है जिला के पास। ऐसे 2000 से ज़्यादा परिवारों को इन्होंने उस खुले में छत में रहने के लिए विवश कर दिया। आज तीन साल से लोग दर दर की ठोकर खा रहे हैं और सरकार के बैठे हुए हुक्मरान तक विधानसभा में अंदर सवाल उठाने के बाद भी ये उसको घर देने का काम नहीं कर रहे हैं। दूसरा विषय जो राज्य के परिप्रेक्ष्य में आपने कहा कि जो राशि इन्होंने लिया था, ये हमने सदन के अंदर भी इस बात को कई बार कहा है कि जो उपयोगिता प्रमाण पत्र इनको जमा करना था कई विभागों में, जैसे कृषि विभाग की बात करें तो उसमें तो इन्होंने खर्च किया ही नहीं किया, जितने भी भारत सरकार के प्रोजेक्ट थे वो इसी प्रकार से लटका अटका कर रखे। पर्यटन विभाग के क्षेत्र में भारत सरकार के जो योजना थी उसको इन्होंने लटका करके रखा। उसी प्रकार से प्रधानमंत्री आवास योजना को भी उपयोगिता प्रमाण पत्र इन्होंने जानबूझ करके भ्रमित करने का, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना का भी इन्होंने इसी प्रकार के भ्रमित करने का काम किया। तो इनके नीयत अच्छी नहीं रही और ये राज्य के लोगों का भला नहीं चाहते हैं, राज्य के लोगों का विकास नहीं चाहते हैं, इसीलिए लगातार ये इसी प्रकार के एजेंडे को ये बढ़ाते गए। यही साहिब साहिबगंज है, मुख्यमंत्री सावित्रीबाई फुले योजना का अखबार के सुर्खियों में आपको पढ़े मिलेगा कि कैसे अधिकारियों ने पैसे जा कर के अपने खाते में जमा करा करके रख लिया था। ये सैकड़ों दर्ज हजारों केसेस मिलेंगे आपको, कैसे सरकारी पैसे का बंदरबाट हुआ, कैसे डाकिया योजना जो हमारे आदिम जनजाति के पहाड़िया जनजाति समाज के लोगों को सीधे उसके घर तक पहुंचाने थी, कैसे लाखों टन हजारों टन उसका खाद्यान्न जो है उसकी लूट मची है। इसी साहिबगंज जिले में है, मुख्यमंत्री जी का जिला है, उनके खुद के विधानसभा क्षेत्र में घटनाएं घटी है। तो ये इसी प्रकार के राज्य की जनता को गुमराह करते रहे हैं और उसी गुमराह का जवाब आने वाले 2024 के चुनाव में जनता तैयार बैठी है, वो इनको उत्तर देने का काम करेगी।
रोजगार को लेकर आपकी क्षेत्र की तरफ से दो तरह के सवाल आए। एक तो खनन घोटाला मामले में ईडी की कार्रवाई हुई और एनजीटी के निर्देश पर क्रशर बंद है। दूसरा ये कि चाइना क्ले का जिक्र किया हम लोगों ने कि rajmahal विख्यात था उसकी फैक्ट्रियों को लेकर, लेकिन अब वो मरणासन एक तरह से है और उसमें भी लोगों के रोजगार गए हैं। वो सवाल ये कर रहे हैं कि क्या कोई प्लान है सरकार के पास या हमारे स्थानीय विधायक के पास कि इन दो चीज़ों से या तो जिन्होंने रोजगार खोया तो इन्हें ही शुरू कराकर उनको रोजगार दिया जा सके या वैकल्पिक, क्योंकि पलायन बड़ी समस्या है rajmahal विधानसभा क्षेत्र में।
पहली बात तो ये तो दर्द मैंने देना देखा है, ये इसी लाते जितनी भी मैंने कहा योजनाओं का सिर्फ बताया आपको, ये जो योजनाओं का सृजन करने की जो हमारी सोच है कि हमारे यहाँ कनेक्टिविटी अच्छी हो, कनेक्टिविटी के तहत जहाँ एक और एडीबी सड़क हमारा रघुवर दास की सरकार में लोकार्पण हुआ था, वहीं फोर लेन सड़क मिर्जा चौकी से लेकर के फरक्का तक फोर लेन सड़कों का निर्माण हो।
जी।
एक नई सड़क लगातार सवाल उठाते उठाते साहिबगंज से रांची तक ग्रीनफील्ड एक्सप्रेस हाईवे जिसकी स्वीकृति करा करके हमने भारत सरकार के पास भिजवाने का काम किया। पूर्ववर्ती रघुवर दास जी की सरकार में जो साहिबगंज बंदरगाह है, साहिबगंज बंदरगाह से उड़ीसा का धामरा पोर्ट तक फोर लेन सागरमाला परियोजना से जोड़ने की बात है। सागरमाला परियोजना के तहत हजारों एकड़ इंडस्ट्रियल एरिया विकसित करने के लिए सरकार के द्वारा एक पत्र यहाँ लंबित है, पड़ा हुआ है। उसी प्रकार से जिस प्रकार से पत्थर उद्योग के माध्यम से इस सरकार की नाकामियों के कारण जिस प्रकार से लूट हुई है और उस लूट की दास्तान ये पूरा राज्य ने देखा है, पूरा jharkhand ने देखा है। और वहीं दूसरी ओर rajmahal का जो चाइना क्ले है, उस चाइना क्ले का जो पहले से काम करता था, जिसमें हमारे सैकड़ों हजारों मजदूर काम करते थे, उन लोगों ने योजनाबद्ध तरीके से उसको षड्यंत्र पूर्वक समाधान नहीं करके उन लोगों ने बंद करके रखा है। अभी मुश्किल से एक माह पहले ही मैंने अधिकारियों से कहा कि सारी प्रक्रियाएं जब आपकी पूरी हो गई है तो फिर क्यों नहीं उसको खोलने के बारे में आप विचार करते हैं। तो चूँकि उन लोगों ने भी कहा कि ये प्रक्रियाएं हैं, ऐसी प्रक्रियाओं के तहत पालन करता है। पूर्ववर्ती सरकार में कहाँ रुकी पड़ी हुई थी, सरकार ने उसका समाधान का रास्ता खोजा और उसको नवीनीकरण करने की दिशा में, उसको कार्यावधि बढ़ाने की दिशा में काम किया था। लेकिन इनको चिंता इस बात का नहीं है और इसीलिए rajmahal विधानसभा क्षेत्र को इन लोगों ने अपने एजेंडा में किसी भी प्रकार से इसको बाधित करने का काम किया। इसलिए इस क्षेत्र की जनता के पास, इनके पास जाने के लिए कोई प्रश्न नहीं है, सिवाय सांप्रदायिक ध्रुवीकरण का, विभाजनकारी राजनीति का। इसके अलावा इनके पास, इन्होंने इस क्षेत्र की जनता के भला के लिए कोई ऐसा काम नहीं किया है जिससे यहाँ के क्षेत्र की जनता की भला हो सके।
आखिर में मुद्दों से चुनावी राजनीति पर लौटते हैं। Rajmahal में आप संभावित उम्मीदवार हैं ही, आपकी प्रतिद्वंदी की बात करते हैं। एमटी राजा मोहम्मद ताजुद्दीन जो हैं वो jharkhand मुक्ति मोर्चा में वापस लौट आए हैं और संभावित उम्मीदवार भी होंगे। पिछले बार वो चुनाव लड़े और जैसा कि बताया छिहत्तर हज़ार के आसपास वो वोट लाए थे। कितनी बड़ी चुनौती आप उनको मानते हैं और चुनाव में आ, किस तरह की संभावनाएं आप देख रहे हैं?
नहीं, संभावनाएं क्या है, मेरे पास तो काम की थाती है। सत्य परेशान हो सकता है, पराजित नहीं हो सकता है। और सत्य यह है कि इस क्षेत्र को एक नई पहचान मिली है, विकास की एक नई पहचान मिली है। पैंसठ साल, आज़ादी के पैंसठ साल हो गए, पैंसठ साल के विकास की रूपरेखा और इस दस साल के विकास की रूपरेखा को लेकर के हम जनता के बीच में जाने वाले हैं। और वह सवाल का उत्तर इनको देना पड़ेगा। इनके पाँच साल में इस क्षेत्र की इन्होंने जिस दल के साथ वो जुड़े हैं, जिस जो दल कौन कैंडिडेट बनेगा मुझे पता नहीं है, भारतीय जनता पार्टी किसको बनाएगी ये मुझे पता नहीं, ये तो हमारा राष्ट्रीय नेतृत्व तय करता है, प्रदेश नेतृत्व तय करता है। लेकिन पैंसठ सालों में इस क्षेत्र के जीवन बदलने के लिए उन्होंने जो काम किया है और दस वर्षों के यहाँ की जनता के दिए हुए आशीर्वाद के ताकत के बल पर इस क्षेत्र का भविष्य बदलने के लिए हमने जो प्रयास किया है यह सामने रहेगा। और पॉलिटिकल टूरिज्म करते हुए कई लोग प्रयास होता है, तो जब जनता की अदालत में जाएंगे, जनता के पास जब ये विषय जाएगा, निर्णय जनता को करना है। लोकतंत्र में तो जनता ही भगवान है। उनके सोच के आधार पर, उनके सपनों के आधार पर rajmahal विधानसभा क्षेत्र को किसने गढ़ने का काम किया है, किसने लाने का काम किया, और ये बेचैनी भी इसीलिए इनको है। इसीलिए इनको पता है कि हमने इस विधेय इस क्षेत्र की ज़बरदस्त उपेक्षा की है। हमने माननीय मुख्यमंत्री जी को उनके इसी rajmahal के धरती पर हमने उनसे निवेदन किया कि पता नहीं rajmahal पर नज़र किसकी लग गई। और दियारा क्षेत्र में त्राहिमाम है, लोगों का रजिस्ट्री होता था, रजिस्ट्री बंद हो गया, सड़कों का काम ठप पड़ा हुआ था, योजनाएं स्वीकृत है उसको देर जानबूझ करके विलंब किया जा रहा है, बच्चों के नए शिक्षण संस्थान खोलने की आवाज़ उठाई, वो बंद पड़ा हुआ है। तो यह इस प्रकार का कृत्य किया गया है। ये वो जनता के अदालत में हम जाएंगे और निश्चित रूप से जो भी हमारे सामने रहेंगे, पैंसठ साल इनके दल के आधार पर भी जो लोग भी दल के सत्ता में रहे, केंद्र के सत्ता में रहे, राज्य के सत्ता में रहे, उनको भी जवाब देना पड़ेगा। और दस वर्षों का हमारा जो जनता का दिया हुआ आशीर्वाद की ताकत के बल पर जो हमने सेवा में समर्पित करने काम किया है, उसकी ताकत रहेगी, उस ताकत के आधार पर जाएंगे। और मुझे विश्वास है कि अंत में लोकतंत्र जीतेगा, लाठी तंत्र हारेगा, इस प्रकार का दुष्प्रचार तंत्र हारेगा।
बहुत शुक्रिया आपका कीमती समय देने के लिए। तो ये थे rajmahal vidhansabha seat से दो बार के विधायक anant ojha और ये चुनाव घोषणा पत्र अभियान समिति के संयोजक भी हैं, तो बड़ी जिम्मेदारी भी है। चुनाव की घोषणा कभी भी हो सकती है क्योंकि चुनाव आयोग की टीम जो है लगातार दौरा कर रही है। भारतीय जनता पार्टी इस बार बांग्लादेशी घुसपैठ के मुद्दे पर चुनाव में है, बहुत बातें इस पर हो रही हैं, विपक्ष इससे इनकार करता है और अगर अप्रत्यक्ष तौर पर स्वीकार करता भी है तो आरोप केंद्र पर ही लगाता है। इस पर बहुत सारी बातें हैं और ये तय करना न्यायपालिका और कार्यपालिका को है कि अगर बांग्लादेशी घुसपैठ हुआ है तो जिम्मेदार कौन है और चुनाव में ये कितना असर डालेगा। अगर rajmahal vidhansabha seat की बात करें तो इसके बारे में ये कहा जाता है कि भारतीय जनता पार्टी के जो कोर वोटर्स हैं उससे ऊपर उठकर anant ojha ने यहाँ पर अपनी जीत सुनिश्चित की। ये सीट जो है लगातार दो बार भारतीय जनता पार्टी के खाते में डाली है। हालांकि इस बार जो है चुनाव निश्चित तौर पर जब भी चुनाव होगा और दो प्रतिद्वंदी होंगे तो मुकाबला कड़ा ही होगा। जब चुनाव की घोषणा हो जाएगी, जब कैंडिडेट का ऐलान हो जाएगा तो हम फिर rajmahal में आएंगे, फिर बातचीत होगी और फिर देखेंगे। नतीजा तो आखिर में जनता को ही तय करना है। हमारा नाम सूरज है, कैमरे के पीछे मेरे सहयोगी हैं विकी। शुक्रिया।